आस्ट्रेलिया दुनिया का सबसे बंजर कॉंटिनेंट जिसमें इतने विशाल रिगिस्तान है कि उसमें लिटरली पांच भारत समाज है उस देश की गवर्मेंट के पास एक मास्टर प्लान है पूरे आस्ट्रेलिया को एक हरे भरे रेंफॉरेस्ट में तब्दील कर देने का आस्ट्रेलिया ने इन नदियों को डाइवर्ट करके यहां इस जील में लाने का प्लान बना है जिससे वो अल्टिमेटली आटिफिशिल रेंज बना पाएंगे देखो इस पूरे रेगिस्तान में सिर्फ एक बड़ी जील है और नदियां हार्ली दो और इसी वज़े से ये लेक इतनी खारी है किसके आसपास कोई इनसान तो छोड़ो जानवर तक नहीं भटकता है इन फाक्ट इंट्रेस्टिंगली यही रीजन था कि जब ब्रिटिश ने ऑस्ट्रेलिया पर कबजा किया तो उने खोद इस रेगिस्तान को खोजने में पूरे 10 साल और 3 बड़े और इस वज़े से वहाँ पर ब्रिटिश हर्स का आना जाना काफी रेगिलर होने लगा और इसलिए फाइनली ब्रिटिश सरकार ने भी सोचा कि क्यों ना एक टेलिग्राफ लाइन बिचा दी जाए जो डार्लिंग रिवर के दूसरे साइड याने वेस्ट आस्ट्रेलिया त तक पहुंचना तो सफर यहां से शुरू हुआ और इस जील तक पहुंचते ही खतम हो गया and why you may ask because ये जील सूख कर salt pan बन गए थी जिसे घोड़े आगे भाग नहीं पा रहे थे and attempt one just led to a failure दूसरा expedition हुआ अगले ही साल इस बास starting point था ये मुस्ग्रेव रेंजिस यहां से गा जिस वजे से गाइल्स ने वापस लोटने का फैसला किया और इस expedition को भी रोग दिया गया ये फेल हो गया पर हां यहां पर आता है एक fun fact जाते जाते उन्होंने इस रेगिस्तान को अपने साथ ही Gibson की नाम पर Gibson Desert दे दिया nonetheless कोशिश करने वालों की हार नहीं होती जैसे हमें मालूम है तीसरा और आखरी expedition शुरू हुआ कोची साल बार 1875 में पर इस बार planning थोड़ी सी अलग थी वेल उन्होंने घोडों की जगे पर यहां पर camels याने की उट का इस्तमाल किया जो रेगिस्तान में उनका साथ बखू भी दे सकते थे and guess what it worked out perfect तयारी की वज़े से एक ही साल में यह mission successful हो गया Giles finally West Australia तक पहुँच चुके थे और उन्होंने discover कर लिया था अब तक के hidden Australian deserts लेकिन surprisingly इतने बड़े landmass पर एक भी इनसान नहीं रहता था क्योंकि रेगिस्तानी जमीन नहीं उप जाओ थी और नहीं यहां पर पानी था इन फाक्ट वो landmass इतना सूखा पड़ा था कि जो थोड़ा बहुत जंगल महाँ पर था भी वो भी हर साल bushfires का शिकार बन जाता था और इसलिए यही सब देखते हुए 1930s में Australia के एक civil engineer Dr. John Bradfield ने government को इन सूखे central desert areas तक पानी पहुचाने के एक unique योजना बताई which was none other than the famous Bradfield scheme इस scheme के तहट plan एकदम simple था dams, tunnels, pumps और pipes ऐसी चीजों के मदद से यहां की तीन नदिया Tully, Herbert और Burdikin को divert करके Queensland के Thompson नदी में लेकर आए जो रेगेस्तान के बगल में थी और ऐसा करते ही Thompson में पानी का star यानिकी level बहाफ दोनों बढ़ जाएगा और सारा का सारा excess पानी के नदी रेगेस्तान में बसे खारे पानी वाली जील लेक आएर में पहुँच जाएगा अब उनका दावा ये था कि इससे दो चीजे होंगी नबर वान, कि ये लेक अब खारा नहीं रहेगा और आसपास की सारी जमीन को irrigate करने का काम करेगा जिससे soil erosion की पूरी problem ही खतम हो जाएगी जिससे finally Queensland की बंजर जमीन हरी भरी हो जाएगी और सिर्फ इतना ही नहीं इन अधियों पर बने dams से 370 MW की बिजली भी generate होगी and number 2 कि Australia के climate पर इसका इतना असर पड़ेगा कि रेगिस्तान में भी बारिश naturally होना शुरू हो जाएगी Sounds like a decent plan, right? Well, not really In fact, experts के साब से ये project दुनिया के सबसे बड़े reef, the great barrier reef को हमेशा के लिए तेहस महस कर सकता है कैसे? बढ़ आपको पता है ना कैसे हम सब एक food chain से connected है और अगर एक भी species पर असर पड़ता है तो बाकी का पूरा ecosystem chain reaction create होने के वज़े से हिल जाता है और इसी लिए नदियों को divert करने से उसमें पलने वाली fishes और species पर irreversible damage हो सकता है जो Australia छोडो बलकि पूरे दुनिया पर अपना impact छोड़ सकता है इतना ही नहीं experts का तो ये भी कहना था कि Bradfield की land calculation ही गलत थी let alone be the whole scheme क्योंकि उसने land को calculate करने के लिए इस्तिमाल किया था atmospheric pressure calculate करने वाला एक tool barometer जिसकी वज़े से ना तो land का elevation scientifically correct था और ना ही pressure and not surprisingly इन experts की कहीं बातें बिलकुल सही थी क्योंकि 1947 में जब एक सरकारी civil engineer WHR NIMO को Bradfield scheme को closely study करने का काम मिला तब उन्हें ये पता चला कि Dr. Bradfield ने existing नदियों के बहाव को धाई गुना ज्यादा consider कर लिया था और बस इसलिए इतने सारे loopholes की वज़े से इस Bradfield scheme को finally cancel कर दिया गया लेकिन ताजूब की बात तो ये है कि आज 75 सालों बात भी Australia की समस्या सेम ही है पानी जिसके लिए again ताजूब की बात है कि अब वो Bradfield scheme को ही एक बार फिर से launch करने जा रही है Australia के इंटीरियर्स को green करने के लिए but of course कुछ necessary upgradations के साथ अब changes के साथ भी ये कितना successful हो पाएगा ये तो समय ही बताएगा लेकिन तब तक के लिए ऐसा नहीं है कि Australia अपने deserts को green मिनाने के लिए कोई steps नहीं ले रहे है steps तो क्या? Australia ने इसके लिए कई unique जुगार निकाले देखो सबसे पहले तो Australia में beach भी अब drone की मदद से बोई जा रहे है actually bush fires याने jungle में आग लगना Australia में होने वाले सबसे बड़े natural disasters हैं जिसमें Australia हर साल अपने 20% trees को खो देता है तो ऐसे bush fires और otherwise degraded areas में कई private companies जैसे air seed, in fact एक सरकारी Australian website के according वहाँ daily almost 2 lakh trees plant हो रहे हैं जिसके लिए सरकार पिछले 7 साल में 1.5 billion dollars तक खर्च कर चुकी हैं इतना ही नहीं Australian सरकार रेगिस्तानों से बिजली और air from water technology के मदद से green hydrogen को भी manufacture कर रहे हैं and mind you, ये बिजली इतनी ज़्यादा है कि अफगानिस्तान, नेपाल, भूटान तीनों को साल भर non-stop supply मिल सकता है well, plan simple है hydrogen को पानी से अलग करने के लिए electrolysis method यूज होता है जिसमें इस्तमाल होता है काफी सारी बिजली और इस बिजली का इंतिजाम किया Australia ने अपने ही deserts में solar energy plants बिचा कर जिससे अगले 5 सालों में वो 4,10,000 tons green hydrogen produce कर लेंगे which of course is huge तेकिन obviously green hydrogen project से भले ही रेगिस्तान का सही इस्तमाल हो जाएगा पर what about जमीन? वो तो फिर भी बंजर ही रहेगी ना well, इसका solution भी है Australia के पास तो Australian सरकार ने हाली में कई community groups के साथ मिल कर decide किया है कि वहाँ स्थित river, stream और wetland को restore किया जाए सो देखो, river के किनारों पर जितनी कम हरियाली होती है न उतना ज्यादा chance होता है उस river के erosion का और सीलिए सरकार ने भी river restoration की शुरुआत कर ली है उसके किनारों पर बसे natural vegetation को restore करने से मतलब river banks पर grass, shrubs और trees उगाने से पर इन सब को plant करने से पहले वो नदी के किनारों पर बड़े timber logs बिचाते हैं जो नदी का बहाव धीमा कर देते हैं और वहां planted पौधों को भी बचाते हैं thereby reducing soil erosion and finally इस सब की मदद से यहाँ पर flora and fauna एक बार फिर से flourish करने लगेंगे इन फाक्ट ये रेगिस्तानी पौधे तो आने वाले समय में कार्बन सिंग बनने की काबिलियत भी रखते हैं गुद नियूस राइट and काफी interestingly साइन्टिस्टों को पता चला है कि रेगिस्तानी पौधे जरूरत से ज्यादा कार्बन डियोक्साइड ले रहे है जिसकी वज़े से उनके पत्ते और भी बड़े उगने लगे हैं जो धीरे धीरे वहां का ग्रीन कवर बढ़ाने में मदद कर सकते हैं So yes, यहां तक तो सब सेफ एंड साउंड है पर अभी भी एक चैलेंज है जो ultimately Bradfield project के success या failure को तै करेगा And that is the presence और absence of potable drinking water Well, honestly, it's hard to say क्योंकि आश्चरिय जनक बात है कि आज भी Australia अपने 100 साल पुराने water systems को use करते जा रहा है जिस पर वो काफी dependent हो चुका है जिसे यह 1896 में बना water system Goldfields water supply scheme और यह pipeline आज भी operational है और तो और एक लाख लोगों के अलावा mines और farms को भी पानी supply कर रही है और दूसरा project snowy mountain scheme तो world का civil engineering wonder भी कहा जाता है जिसे साल 1949 में एक snowy river पर बनाया गया था यह project 9 power stations, 16 major dams, 80 km के aqueducts और 145 km के interconnected tunnels के वज़े से एक engineering wonder है और इस सब की वज़े से Australia ने innovations पर कोई खास ध्यान दिया ही नहीं जिस वज़े से आज भी वहाँ पर portable drinking water की problem मौझूद है तो अब सवाल यह आता है कि क्या Bradfield project इन सारे problems का two words solution है क्योंकि यह वाकई में Australia के लिए एक बहुती बड़ी समस्या है क्योंकि majority of Australia में deserts के वज़े से कोई population ही नहीं है इतना बड़ा देश है लेकिन population ना के बराबर है बर अगर हम Australia को पूरे दुनिया से compare करें तो ऐसा भी नहीं कह सकते है कि यह problem Australia के लिए exclusive है इतनी भी uncommon situation नहीं है चाइना की बात कर लो अगर आपको वो देखना है तो यह वीडियो खतम हो चुका है यहाँ पर click करके आप उस वीडियो को देख सकते हो इसके लबाब फ्रेंट्स Australian Government के initially failed Bradfield project को वापस लाने के बारे में आपका क्या सोचना है क्या आपको लगता है यह आज के टाइम पर workable होगा नीचे comments में बताना अपनी राए और अगर इस वीडियो से आपको कुछ भी नहाँ सीखने मिला एक like जरू ठोकना get set apply fact channel को भी subscribe कर लो और bell notification दबाओ ताकि आग आने वाली हमारी कोई भी वीडियो की update आप मिसना कर सको as always stay curious, keep learning and keep growing जय हिंद